Hi friends, how are you? And I hope all will be well with you. And today video lecture about syntax, all of us will see about uh, part 4. It means syntax of adjective. तो यहाँ इस वीडियो लेक्चर में चर्चा करेंगे विशेषण की कि किस प्रकार से किसी भी परीक्षा के लिए ये जो रामबाण औषधि है वो क्या है, सिंटैक्स ऑफ एडजेक्टिव, जिसके अंतर्गत हम सब देखेंगे कि ये इनके जो रूल होते हैं वो किस प्रकार से थोड़े एग्ज़ाम में इनको गलत करके पूछा जाता है, और इनका रूल अगर आप समझ गए तो एग्ज़ाम में कोई भी गलती आपकी नहीं होगी। तो देखते हैं, और सीधी सी बात बताना चाहेंगे कि इस सिंटैक्स ऑफ एडजेक्टिव को समझने से पहले आपको एडजेक्टिव की प्राइमरी जो नॉलेज है वो आपको बेसिक अच्छी होनी चाहिए। और चलो देखते हैं बिना किसी देरी के। तो यहाँ देखते हैं रूल फर्स्ट क्या है, mostly adjective is used before noun और प्रोनाउन इन एट्रीब्यूट एट्रीब्यूटिव यूज। ज़्यादातर जो विशेषण का प्रयोग नाउन और प्रोनाउन के पहले किया जाता है, ऐसे प्रयोग को एट्रीब्यूटिव यूज कहा जाता है, गुणवाचक विशेषण बोला जाता है। और when adjective is used after verb, और लेकिन जब एडजेक्टिव का प्रयोग क्रिया के बाद किया जाता है तो ऐसी प्रोसेस को ही प्रोडिकेटिव यूज कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट है ये। तो यहाँ देखते हैं Ram is a good boy. तो यहाँ आप देख रहे हैं हमारा जो एडजेक्टिव प्रयोग हुआ है, गुड है एडजेक्टिव यहाँ पे ये वाला, और ये नाउन हो गया है, तो नाउन के पहले आया है, तो ये हो गया हमारा एट्रीब्यूटिव यूज। इसको अच्छे से समझ लें। आगे देखते हैं द बॉय इज गुड। अब यहाँ पे देख, देखते हैं जहाँ पे आ, जो इज है यानी क्रिया है, इसके बाद इसका प्रयोग किया गया है, वर्ब के बाद इसका प्रयोग किया गया है, तो ये हमारा प्रेडिकेटिव यूज हो गया है एडजेक्टिव का। क्लियर। और रूल टू देखते हैं, when any adjective is used as title phrase use it after noun. जैसे देखते हैं Alexander the Great conquered many countries. Alexander क्या है, यह सिकंदर है। सिकंदर के बाद यहाँ पे प्रयोग किया गया है ये टाइटल, और जब भी ऐसी सिचुएशन बने तो आपको हमेशा नाउन के बाद ही एडजेक्टिव का प्रयोग करना है, तो इस प्रकार से। और इसके बाद देखते हैं heir apparent, time immemorial, point blank, words sublime, God the almighty, है ना। तो यहाँ पे कुछ फ्रेज भी दिए गए हैं। टाइटल तो पहले वाले एग्जाम्पल में है, फ्रेज जो है वो दूसरे वाले एग्जाम्पल में आप देख रहे हैं कि सभी के सभी फ्रेज के बाद ही एडजेक्टिव का प्रयोग किया गया है। वर्ड कहने का तात्पर्य ये है, तो इन दोनों के मिक्स प्रयोग को फ्रेज कहेंगे, वाक्यांश कहेंगे, ठीक है।
आगे देखते हैं rule three, the words which end up with I O R like superior, junior, inferior, prior and senior are used in comparative degree with to not than. बहुत इंपॉर्टेंट नियम है ये। क्या बता रहा है? The words, कुछ ऐसे शब्द which end up जिनका अंत होता है with I O R, I O R से जिन शब्दों का अंत होता है, है ना, लाइक जैसे सुपीरियर है, आई ओ आर है, सभी में आई ओ आर आ रहा है। तो अगर ऐसे शब्द आ रहे हैं तो इनका हम प्रयोग हमेशा कंपैरेटिव डिग्री में करना है, ना तो पॉजिटिव डिग्री में करना है और ना ही सुपरलेटिव डिग्री में करना है। कंपैरेटिव डिग्री में इनका प्रयोग करना है विद टू। और एक खास बात यह है कि जब भी इनकी तुलना करें तो हमेशा टू से जोड़ेंगे इनको, ना कि then से। तुलनात्मक शब्द then का प्रयोग नहीं करना है बल्कि टू का प्रयोग करना है यहाँ पे। जैसे Krishna is superior to Balram, है ना, तो यहाँ पे, यहाँ पे then नहीं आएगा और परीक्षा में यही रख दिया जाता है तो विद्यार्थी वहाँ नहीं पहचान पाते हैं, तो यहाँ आप जान जाएँ। He junior to me, clear. तो यहाँ पे इनके, अ, जब भी आई ओ आर आए तो इनके साथ हमेशा टू के साथ ही जाना है। ओके, आगे देखते हैं। Some adjective like interior, exterior, major, minor, former, later, upper, inner, outer are used in positive degree only. यदि ये सब ध्यान रखें, जैसे इंटीरियर है, आई ओ आर इसमें भी आ गया है, आई ओ आर इसमें भी आ गया है, लेकिन इतना ध्यान रखेंगे interior, exterior, major, minor, major means बड़ा, माइनर मीन्स छोटा, फॉर्मर मीन्स पहले, लेटर मीन्स लेटर माने बाद वाला, अपर माने ऊपर का, इनर मीन्स अंदर का, आउटर मीन्स बाहर का। ये शब्द हैं are used in positive degree, इनका प्रयोग हमेशा पॉजिटिव डिग्री में ही होगा। जैसे देखते हैं, he received a minor salary, उसको कैसी सैलरी मिली? माइनर सैलरी मिली, छोटी सैलरी मिली। Keshav has finished the major portion of his work, Keshav has finished, Keshav ने समाप्त कर लिया है, the major portion एक बड़ा भाग ऑफ his work, अपने कार्य का काफ़ी, ए, वर्क जो है उसने समाप्त कर लिया है। तो यहाँ पे मेजर बड़ा हो गया। Madhav lives in the upper storey, Madhav कहाँ रहता है? ऊपर वाली मंजिल में रहता है, तो upper storey. He belongs to interior area, वो इंटीरियर एरिया से संबंध रखता है या इंटीरियर एरिया में रहता है, है ना। तो ये इन सभी एग्जाम्पल का प्रयोग केवल पॉजिटिव डिग्री में ही किया जा-, गया है। आगे देखते हैं फ्रेंड्स कि some adjective are used as highest degree meanings to, uh, highest degree, so ताकि they are not used as comparative degree और सुपरलेटिव डिग्री। तो कुछ एडजेक्टिव जो होते हैं वो अपने आप में हाईएस्ट डिग्री होते हैं, मतलब सर्वोच्च, अ, अर्थ रखते हैं, मीनिंग्स होती है। So they are not used as comparative degree और सुपरलेटिव डिग्री, इस वजह से उनको ना तो, अ, कंपैरेटिव डिग्री में रखते हैं और ना ही सुपरलेटिव डिग्री में रखते हैं। जैसे आप देखते हैं राउंड, गोल, अब गोल से ज़्यादा क्या गोल होगा? परफेक्ट, जो परफेक्ट है वो परफेक्ट है, है ना। यूनिक है, यूनिक विश्वविख्यात, चीप मुक्त, कंप्लीट पूर्ण, इंटरनल शाश्वत, एक्सट्रीम अत्यधिक, आइडियल आदर्श, इंटायर संपूर्ण, एम्पटी खाली, यूनिवर्सल ब्रह्मांड, स्क्वायर चौकोर, है ना। तो ये कुछ ऐसे शब्द हैं, इनका प्रयोग आपको ना तो कंपैरेटिव डिग्री में करना है और ना ही सुपरलेटिव डिग्री में करना है, बस इतना जानिए केवल। आगे देखते हैं रूल सिक्स क्या कह रहा है। रूल सिक्स के बारे में देखते हैं। Comparative degree is used for two persons, इतना ध्यान रखेंगे कि जो कंपैरेटिव डिग्री है is use for two person, comparative degree का प्रयोग दो लोगों के लिए होता है या दो वस्तुओं के लिए होता है, बट लेकिन टू और मोर पर्सन और थिंग, दो या दो से अधिक व्यक्ति या वस्तुओं के लिए superlative degree is used, superlative degree का प्रयोग होता है। जैसे यहाँ देखें, she is the wiser of the two, तो यहाँ पे कंपैरेटिव, कंपैरेटिव डिग्री बनाई गई है, दो लोगों की बात हो रही है। He is the wisest of all, तो यहाँ पे सुपरलेटिव डिग्री बनाई गई है क्योंकि ऑल की बात हो रही है, है ना। आगे देखते हैं, the girl in the, the girl is the cleverer of the three, ये गलत है क्योंकि थ्री की बात नहीं होगी, दो ही की बात होगी तभी कंपैरेटिव डिग्री आएगी, तो गलत कर दिया गया है। आगे देखते हैं, the girl is the cleverest of the three, अब सही है क्योंकि तीन में दो में है तो कंपैरेटिव डिग्री, दो से ज़्यादा है तो सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग देखने को मिल रहा है। रूल सेवन देखते हैं, when comparing word, when comparing occurs, जब तुलना होती है ओनली वन पर्सन, एक व्यक्ति में और थिंग या वस्तु में, comparative degree is not use, तो कंपैरेटिव डिग्री का प्रयोग नहीं होता है। इन this condition, अगर ऐसी कंडीशन बन रही है तो we should use of more before the adjective of positive degree, तो ऐसी कंडीशन में हमें पॉजिटिव डिग्री के एडजेक्टिव से पहले मोर लगा देते हैं। जैसे देखते हैं Alok is braver than wise, गलत है ये, सही क्या है, Alok is more brave than wise, है ना। तो Alok is more brave than wise, ये सही हो जाएगा। और उसके बाद देखते हैं the house is bigger, this house is bigger than, this house is bigger than wide, तो ये गलत हो गया है। तो this house is more big than wide, ये सही हो जाएगा, है ना। इसके बाद आगे देखते हैं, प्रीफर और preferable is used in comparative degree, दो शब्द याद रखेंगे, प्रेफर और preferable, preferable is used in comparative degree with to not than, तो इनके साथ हमें टू का प्रयोग करना है, then का प्रयोग नहीं करना है। जैसे देखते हैं I prefer walking than swimming, है ना, तो ये गलत हो गया है।
सही क्या होगा? I prefer walking to swimming, मैं प्रेफर वॉकिंग, मैं टहलना पसंद करता हूँ बजाय तैरने के, है ना। तो यहाँ देख लेते हैं, टू का प्रयोग करना है, बस केवल इतना ध्यान रखेंगे। This book is more preferable than that, तो ये भी गलत हो गया है, तो this book is preferable to that, अब ये सही है। रूल नाइन देखते हैं, कंपेयरिंग यानी तुलना should be same with person and thing, जो तुलना हो वो बराबर की होनी चाहिए, व्यक्ति की व्यक्ति से और वस्तु की वस्तु से। जैसे देखते हैं, my house is bigger than my uncle. अब यहाँ तुलना घर की हो रही है, यहाँ अंकल से हो रही है, तो गलत हो गया है। तो my house is bigger than that of my uncle, अब सही है, है ना। इसके बाद देखते हैं, for singular noun that of and for plural noun those of is used, इनका प्रयोग किया जाता है यदि। तो यहाँ पे देखते हैं तो my house singular है, तो यहाँ पे then that of का प्रयोग किया गया है। अगर यहाँ प्लूरल होता तो those of हो जाता, बस इतना ध्यान रखना है केवल। आगे देखते हैं the streets of Lucknow, तो यहाँ प्लूरल का एक एग्जाम्पल समझ लेते हैं, the streets. अब यहाँ पे प्लूरल सब्जेक्ट हो गया है ऑफ लखनऊ, लखनऊ की जो गलियाँ हैं आर वाइडर, वो चौड़ी हैं, then that of Kanpur, Kanpur की, अ, तुलना में लखनऊ की जो गलियाँ हैं वो, उम, कैसी हैं, वाइडर है, माना चौड़ी हैं। तो यहाँ देखते हैं ये तो गलत हो गया है। The street of Lucknow are wider than those of, ये देखो सही है, दोज आ गया यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे स्ट्रीट्स है, है ना, then those of Kanpur, ये सही है। अगला रूल देखते हैं, डबल कंपैरेटिव्स और double superlative should not be used. Double comparative और डबल सुपरलेटिव का प्रयोग कभी नहीं करते हैं। जैसे देखते हैं, he is more cleverer than his cousin, गलत हो गया क्योंकि मोर भी कंपैरेटिव है और क्लेवरर भी कंपैरेटिव है, तो गलत हो गया। तो he is cleverer than his cousin, अब ये सही है। आगे देखते हैं, Hrithik is the most, is the most best. अब देखो यहाँ पे मोस्ट सुपरलेटिव डिग्री हो गया, बेस्ट भी सुपरलेटिव डिग्री है, तो गलत हो गया है। तो यहाँ क्या देखेंगे, Hrithik is the best boy in the class, एक प्रयोग करेंगे, दो प्रयोग नहीं करेंगे। आगे देखते हैं, few many several are adjective of number, it should not be used as adjective of quantity. कि जो फ्यू है, मैनी है, सेवरल है, ये कैसे हैं, संख्या देने वाले एडजेक्टिव हैं, विशेषण हैं, इनको कभी भी, आ, मात्रा विशेषण में प्रयोग नहीं होना चाहिए। जैसे देखते हैं, देखते हैं this child has taken many milk, इस बच्चे ने बहुत सा दूध पी लिया है, तो मैनी नहीं होगा यहाँ पे, मच हो जाएगा, तो यहाँ गलत हो गया है। This child has taken much milk, अभी ये सही है, है ना। इसके बाद देखते हैं रूल ट्वेल्व है, सम है, all, most, any and no are some adjectives can be used in the both senses, adjective of number और एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। तो ये ऐसे विशेषण हैं जिनका प्रयोग दोनों में हो जाएगा, जैसे सम है, ऑल है, मोस्ट है, एनी है एंड नो।
कितने हो रहे हैं, एक ये हो गया, एक ये हो गया, ये थ्री फोर फाइव। देखते हैं जैसे एग्जाम्पल इनके, there are no students in the class, there are no students in the class, है ना, एडजेक्टिव ऑफ नंबर है। He left no milk in the glass, अभी हम मिल्क क्या है, मात्रा बता रहा है, तो नो क्या हो गया है, मात्रा बता रहा है। यहाँ पे क्या है, भले ही निगेटिव है तो कोई है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ दोनों में प्रयोग देखने को मिल रहा है, नो का एडजेक्टिव ऑफ नंबर भी है और यहाँ पर एडजेक्टिव क्वांटिटी भी है। आगे देखते हैं, my friend has bought some books, some books adjective of numbers है। आगे देखते हैं, ब्रिंग मी सम टी, अब यहाँ मात्रा बता रहा है तो some tea in the cup, है ना, कप में मेरे लिए कुछ चाय ले आओ। तो यहाँ इसका अंतर मतलब हो गया है कि इनको दोनों में ही प्रयोग किया जा सकता है। आगे देखते हैं, एक उससे भी इम्पोर्टेंट नियम क्या है, तो few, a few and the few are adjective of number, so they are not used with countable noun, है ना। तो they are used with countable noun, sorry, इनको काउंटेबल नाउन की तरह गिना जा सकता है, काउंटेबल नाउन माना जा सकता है। वो कोई क्या है, फ्यू है, अ फ्यू है एंड the few है, है ना। जैसे देखते हैं few, it gives negative meanings, ये फ्यू है जो अगर अकेला प्रयोग होता है तो ये निगेटिव अर्थ देखता है, हार्डली यानी इसका मतलब होता है। जैसे he has few friends in the school, school में उसके कोई भी मित्र नहीं है, ये इसका उत्तर बनेगा। आगे देखते हैं अ फ्यू क्या है, it means some, और इसका मतलब होता है कुछ, या पॉजिटिव मीनिंग दे, देता है। जैसे my daughter wants a few books, मेरी पुत्री है वो क्या चाहती है, कुछ किताबें चाहती है, ज़्यादा नहीं कुछ, है ना। और ये कुछ क्या है, इनको गिना जाए, काउंटेबल नाउन है। आगे देखते हैं, इसके बाद देखते हैं the few, it means not many but all there are, ज़्यादा तो नहीं लेकिन जितना है वो सब। जैसे देखते हैं the few words, कुछ शब्द, that he spoke, जो भी वो दस, जो वो बोला, इन the meeting माने मीटिंग में, वर सिंसियर, वो बहुत ही सिंसियर थे, माने उसके शब्द जो भले ही वो थोड़े थोड़े शब्दों का प्रयोग किया लेकिन वो सारे ही शब्द वो सिंसियर थे। क्लियर। इसी प्रकार से देखते हैं rule fourteen, less comparative degree of little, little की ये कंपैरेटिव डिग्री लेस है, सोज क्वांटिटी ये मात्रा बताती है, fewer comparative degree of few, और फ्यूअर जो है वो कंपैरेटिव डिग्री ऑफ फ्यू की है, सोज नंबर। इतना ध्यान रखेंगे कि फ्यू का प्रयोग जहाँ पे है या फ्यूअर का प्रयोग है तो वहाँ पे वो काउंटेबल नाउन है, और जो, अ, कंपैरे-, ये, ये क्वांटिटी है ये लेस बताती है। ठीक है, लेस का काम है मात्रा बताना, फ्यू का काम है, फ्यूअर का काम है हम्म, संख्या बताना। जैसे देखते हैं no less than forty people attended the meeting, गलत हो गया है। No less than forty people, तो यहाँ देखें चालीस लोग हैं जिनको गिना जा सकता है, लेकिन प्रयोग किसका हो रहा है, मात्रा का, तो ये गलत हो गया था। यहाँ देखते हैं नो फ्यूअर, अब देखो ये सही हो गया है, no fewer than forty people attended the meeting, अब ये सही है। इसी प्रकार आगे देखते हैं there is fewer water in this glass than that, तो यहाँ भाई फीवर कैसे होता है, वाटर पानी को कैसे गिना जा सकता है, तो ये प्रयोग गलत हो गया है। तो there is less water, अब सही हो गया है, in this glass than that, अब ये सही हो गया है, है ना। और फ्रेंड्स यहाँ बिल्कुल बात में बीच बीच में हम इनको समय बर्बाद नहीं कर रहे हैं क्योंकि टॉपिक ज़्यादा है और हमें कम समय में कवर करना है, हम्म, क्योंकि वीडियो जो है वो काफ़ी लंबी बन जाती है। तो यहाँ देख लेते हैं rule fifteen, later and latest show time, later and latest shows time, ये बहुत इंपॉर्टेंट नियम है, समय बताते हैं। Later and last show position या ऑर्डर, क्रम बताते हैं जी, लेटर एंड लास्ट, है ना। देखते हैं Mohan entered the class later than Sohan, है ना, ये टाइम बता रहा है कि मोहन इंटर्ड द क्लास, कक्षा में प्रवेश किया, लेटर बाद में, then Sohan, Sohan पहले आया, मोहन बाद में आया, कहने का तात्पर्य ये है। What is the latest news, सबसे लेटेस्ट न्यूज क्या है, लेटेस्ट माने सबसे आधुनिक न्यूज नहीं, सबसे टाइम की बात कीजिए कि सर आखिरी वाली न्यूज क्या है, लेटेस्ट न्यूज क्या है, ठीक। इसके बाद देखते हैं ऑफ द थ्री ड्रिंक्स, तीन पेय हैं, milk whey and tea, milk दूध, वे मट्ठा एंड टी और चाय। I like the last best, अंतिम वाले को मैं ज़्यादा पसंद करता हूँ। तो यहाँ पे milk whey and tea, tea की बात हो रही है, टी को ज़्यादा पसंद करता हूँ। आगे देखते हैं द लेटर चैप्टर्स, बाद वाले चैप्टर, लेटर है ना, of this book are very interesting, book के जो बाद वाले चैप्टर हैं वो काफ़ी आकर्षक रुचिकर हैं। आगे देखते हैं Milton and Shakespeare are great poets, Milton and Shakespeare बहुत महान कवि माने जाते हैं, बट लेकिन the former is greater than the latter, लेकिन जो पहले वाला है वो लास्ट वाले से बेहतर है, है ना। अब यहाँ देख लेते हैं क्या शब्द है ये, नोट में मैंने लिख दिया है ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। Later is comparative degree of late, late later latest, है ना। और latter is the opposite of former, former का अपोजिट क्या है, लेटर है। लास्ट का अपोजिट क्या है, फर्स्ट, फर्स्ट और लास्ट, है ना। और लेटेस्ट का अपोजिट अर्लीएस्ट है, इतना ध्यान रखेंगे। यहाँ देखते हैं little, a little and the little shows adjective of quantity. जैसे वहाँ फ्यू वाला एग्जाम्पल बताया था, तो ये लिटिल का ये मात्रा बताएगा। लिटिल का अकेला प्रयोग होता है तो ये निगेटिव अर्थ देता है, it gives negative meanings. जैसे there is little water in the jug, माने जग में पानी है ही नहीं, ये मान चलिए हार्डली एनी, है ना। The a little it gives positive sense a certain quantity, इसमें क्वांटिटी होती है। A little knowledge is dangerous things, है ना। तो छो-, थोड़ा ज्ञान खतरे का ज्ञान होता है। आगे देखते हैं the little का मतलब क्या है, it means not much but all, इसका मतलब ज़्यादा तो नहीं लेकिन पूरा। जैसे देखते हैं the thief stole the little money that they had, मतलब उनके पास जो भी मनी थी वो सारी चोर चुरा ले गए, जितनी थी पूरी, है ना। एडजेक्टिव क्लास बन रही है यहाँ। आगे देखते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो रूल 17 में देखेंगे। फार्दर शोज डिस्टेंस, फार्दर जो है वो डिस्टेंट बताता है, दूरी बताता है, डिस्टेंस। फर्दर क्या है, शोज फोर्थ, आगे की स्थिति बताता है। नियरेस्ट क्या है, शोज डिस्टेंस, ये भी दूरी बताता है। और नेक्स्ट शोज पोजीशन, यह स्थिति साइड बाय साइड बताता है, इतना ध्यान रखेंगे। जैसे यहाँ देखेंगे दिल्ली is farther, Delhi दूर है, फ्रॉम इलाहाबाद, इलाहाबाद से, then Kanpur, Kanpur की तुलना में, है ना। इलाहाबाद से दिल्ली ज़्यादा दूर है, कानपुर से नज़दीक पड़ेगा। आगे देखते हैं ही फर्दर सेड, फर्दर माने आगे, फर्दर मीन्स दूरी, डिस्टेंस। ही फर्दर सेड, उसने आगे कहा, that he was going to play, कि वह खेलने जा रहा है, है ना। आगे देखते हैं the nearest bank is 3 miles from here, तो सबसे नज़दीक की जो बैंक है वो यहाँ से 3 मील की दूरी पे है। आगे देखते हैं my house is next to post office, तो यहाँ नेक्स्ट का मतलब क्या है, पास में ही या बगल में, पोस्ट ऑफिस के बगल में मेरा घर है। आगे देखते हैं he wants some further help, वह कुछ, अ, आगे की मदद चाहता है, तो यहाँ फर्दर का मतलब आगे की।
इतनी गारंटी है कि जो भी नियमों को फॉलो करेगा, जो भी अपनी कॉपी में इनको लिख लेगा, उसके परीक्षा में कभी भी उसको मात नहीं खानी पड़ेगी, वो हमेशा ही अच्छे अंक लेकर के आएगा और एक अच्छी खासी जॉब लेकर के भी आएगा, ये भी तय है, है ना। तो रूल 18 देखते हैं, elder eldest is used only surname family, the member of the same family. Elder eldest जो होता है वो ब्लड रिलेशन में ही केवल होता है, फैमिली मेंबर में ही होता है, विदाउट यूजिंग ऑफ then और टू। और इतना ध्यान रखेंगे कि एल्डर और एल्डेस्ट के साथ ना तो आपको टू लगाना है और ना ही then लगाना है, then और टू को नज़रअंदाज करना है। जैसे देखते हैं, my elder brother is an advocate, मेरा बड़ा भाई क्या है, एक वकील है। She is the elder of the two, है ना, she is the Elder, वह बड़ी है ऑफ the two, दोनों से, है ना। यहाँ ब्लड रिलेशन की बात हो रही है। Sarvesh is my eldest brother, Sarvesh जो है मेरा बड़ा भाई है। और एल्डेस्ट का मतलब यहाँ पे क्या है, the first born, जो बच्चा पहले, पहले, पहले जन्म लेता है वो ही बड़ा माना जाता है। और आगे देखते हैं, नोट में देखेंगे, if elder takes preposition of, यदि एल्डर जो है वो प्रपोजिशन ऑफ लेता है, article the is used before it, तो इसके पहले आर्टिकल the का प्रयोग होता है, है ना। और आगे देखते हैं, ओल्डर और oldest is used for both senses, और ओल्डर और ओल्डेस्ट का प्रयोग दोनों ही सेंस में किया जाता है, पर्सन के लिए भी प्रयोग होता है और थिंग के लिए भी प्रयोग होता है, not same family, लेकिन इतना ध्यान रखेंगे कि इसमें ब्लड रिलेशन नहीं होता है, है फैमिली के मेंबर नहीं होते हैं। हाँ, older is followed by then, और ओल्डर का जब आप प्रयोग करेंगे तो इसके साथ आपको तुलनात्मक, तुलनात्मक शब्द then का प्रयोग भी करना पड़ेगा, कंजंक्शन है ना, इसका प्रयोग करना पड़ेगा। जैसे देखते हैं, Keshav is older than his friend, Keshav जो है वो अपने मित्र से, आ, then his friend, अपने मित्र से जो केशव वो है बड़ा है, क्योंकि केशव और फ्रेंड का ब्लड रिलेशन नहीं है। आगे देखते हैं, Amit is my oldest friend, Amit जो है वो मेरा सबसे पुराना मित्र है। और आगे देखते हैं, यहाँ देख ले, देख लेते हैं, Amit is my oldest friend हो गया है। Kannauj is the oldest city of Uttar Pradesh, Uttar Pradesh का जो कन्नौज है वो सबसे पुराना, उम, नगर माना जाता है, है ना। आगे देखते हैं, this is the oldest building in the village, और हमारे विलेज में, हमारे गांव में ये सबसे पुरानी बिल्डिंग है, है ना। तो आगे देखते हैं रूल 19 क्या है, the two first is meaningless but the first two is meaningful. इतना ध्यान रखेंगे, और इतना इसको ध्यान रखेंगे कि वन टू के बाद थ्री ऐसे आता है, वन टू के वन के बाद टू आता है, ऐसा तो होता नहीं, टू पहले आएगा फर्स्ट बाद में आएगा। इस क्रम को ऐसे याद कर लेंगे। The two first chapter of this book are useless, है ना। तो इसको सही क्रम में कैसे लगाएंगे? द फर्स्ट टू चैप्टर, किताब के जो पहले और दूसरे चैप्टर हैं ऑफ दिस बुक, इस किताब के आर यूजलेस, वो एक प्रकार के बेकार, बेकार के लेसन है, उनमें कोई ज़्यादा रुचि नहीं है, ज़्यादा बच्चे उसमें इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं, तो इस प्रकार से इसको कह सकते हैं। और आगे देखते हैं, when both is used an adjective, जब बोथ का प्रयोग एडजेक्टिव की भांति हो, the is used after it, तो इसके बाद द का प्रयोग होता है। जैसे your mother came here on the both days, गलत हो गया है, your mother came here on both the days, both के बाद द लगना है तब ये सही माना जाएगा। इसी प्रकार से आगे देखते हैं, some is use to show positive degree, some का प्रयोग यदि आप एडजेक्टिव की बात कर रहे हैं तो इसको पॉजिटिव डिग्री, पॉजिटिव मीनिंग में करेंगे, बट लेकिन any is use for negative meaning, any का प्रयोग निगेटिव अर्थ में करेंगे। जैसे देखते हैं I have some money, मेरे पास कुछ धन है। आगे देखते हैं he will, will you have some food, है ना, तो ये भी पॉजिटिव अर्थ दे रहा है। He did not buy any pen, उसने कोई पेन नहीं खरीदा, तो यहाँ पे नॉट लगा है तो ये निगेटिव हो गया है, तो एनी के साथ जाएंगे। और have you any books for reading, है ना, क्या तुम्हारे पास पढ़ने के लिए कोई किताब नहीं है। रूल ट्वेंटी टू देखेंगे, if each each every either either neither is used as adjective singular noun is used, तो इनके साथ सिंगुलर नाउन का प्रयोग करना है। जैसे देखते हैं each student was honest, each जो है इसके ईच स्टूडेंट और एवरी मैन, इनके बाद सिंगुलर का ही प्रयोग होगा। Either book, either book will serve the opportunity और नीदर बुक इज यूजफुल, है ना। तो आप देख रहे हैं कि सभी के साथ सिंगुलर वर्ब का, सिंगुलर सब्जेक्ट का ही प्रयोग किया गया है। और इसके बाद देखते हैं every is used in the form of adjective only, every का प्रयोग केवल एडजेक्टिव में ही होता है, ना कि प्रोनाउन में, इतना ध्यान रखना है इसको। आगे देखते हैं rule twenty three, action verb like smell, look, taste, sour, see and hear takes adjective after it as a complement. ये एक्शन वर्ब है, इनके बाद हमेशा एडजेक्टिव का ही प्रयोग होता है, ना, ना तो नाउन का प्रयोग होता है और ना ही एडवर्ब का प्रयोग होता है। जैसे देखते हैं द फ्लावर्स स्मेल स्वीट, है ना, तो यहाँ पे स्मेल एक्शन वर्ब है, तो यहाँ स्वीट को क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। सी लुक्स डेंटी, वह कैसी दिखती है, डेंटी दिखती है, सुरुचपूर्ण, मतलब डेंटी मतलब सुरुचपूर्ण। द स्टेटमेंट साउंड्स क्वेयर, जो स्टेटमेंट है उनके साउंड जो है, ध्वनि जो आई है उनकी आवाज़ कैसी है, संदिग्ध है। क्वेयर माने विचित्र है, मतलब संदिग्ध है।
ऑरेंज टेस्ट is sour, संतरे का स्वाद कैसा होता है? खट्टा होता है, है ना। तो ये ही फील सैड, वह कैसा महसूस करता है? दुखी महसूस करता है, है ना। तो इनके बाद सभी के बाद ये जो एक्शन वर्ब है उनके बाद एज ए कम्प्लीमेंट जो प्रयोग किया गया है वो केवल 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 एडजेक्टिव का ही प्रयोग किया गया है। आगे देखते हैं फॉर्मेशन ऑफ डिग्री। डिग्री का फॉर्मेशन देख लेते हैं। The positive degree क्या करेगी? प्रेटी, बिग, ऑनेस्ट, ये पॉजिटिव डिग्री का फार्मूला है। कंपैरेटिव डिग्री में क्या होगा? तो प्रेटियर देन, इसी को बना के बता दिया गया है। बिगर देन, बिग का बिगर देन कर दिया गया है। ऑनेस्ट का मोर ऑनेस्ट देन का प्रयोग होता है। आगे देखते हैं सुपरलेटिव डिग्री का मतलब देखिए, द प्रेटिएस्ट ऑफ, इसका बना के बताया गया है। बिग का देखिए द बिगेस्ट ऑफ, और ऑनेस्ट का the most on of honest of का प्रयोग होगा। इसके बाद देखते हैं रूल 25 और ये लास्ट रूल है, different between our mutual friend our common friend. तो यहाँ पर देखते हैं our mutual our common friend में क्या अंतर है। देखते हैं our liking was mutual, mutual mutual means होता है आपसी, तो he is our common friend. अब म्यूचुअल होता क्या है? व्यक्तियों के बीच आदान प्रदान का भाव जब हो, आदान प्रदान का प्रोसेस चलता हो, तो वो फ्रेंड्स म्यूचुअल फ्रेंड बोले जाते हैं। तो ये अंतर रहेगा इसमें, है ना। तो आज का टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है। आपको ये टॉपिक कैसा लगा है, कितना समझ में आया कि नहीं आया है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका दिन मंगलमय हो। Thank you. इसी कामना के साथ।